अस्सलाम टू एवरीवन, I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे। आप देख रहे हो JK STUDY POINT और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हो JK Police Constable Jobs के लिए अपने मोबाइल फ़ोन से। Tenth twelfth pass candidates eligible हैं। J&K यूथ के लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप एप्लीकेशन फॉर्म खुद फिलअप करना चाहते हो अपने फ़ोन से तो इस वीडियो में मैं आपके साथ सारी डिटेल शेयर करूंगा, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको प्रोसीजर बताऊंगा। तो सबसे पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करना। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं कि आप हमारे साथ WhatsApp, Telegram पे जुड़ सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, ज्वाइन जरूर करना। बाकी जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करना अपने दूसरे दोस्तों के साथ, ताकि उनकी भी हेल्प हो जाए, उनको भी पता चल जाए किस तरीके से हम खुद भी एप्लीकेशन फॉर्म अपने फ़ोन से फिलअप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आपको मैं एक लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में आपको लिंक देखने को मिल जाएगी। तो डायरेक्टली जब आप इस पर क्लिक करोगे आप इस वाले पेज पे पहुंच जाओगे। यहां से मैं आपको समझा देता हूं कि यहां से आपको क्या करना है। अगर आपको लिंक नहीं मिल रही है तो आप हमारे साथ कंटेक्ट कर सकते हो, नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, इस पर आपको कंटेक्ट डायरेक्टली करना है, वहाँ से हम आपको लिंक प्रोवाइड कर देंगे या आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर देंगे। तो सबसे पहले आप गलती क्या करते हो, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप करते हो यहाँ से आप स्मॉल कैपिटल लेटर्स यूज़ करते हो, जिसकी वजह से फिर जब प्रिंट आउट निकालते हैं एप्लीकेशन फॉर्म का तो वहाँ पे आपका जो नेम है वो सही से नहीं आता। तो यहाँ पे क्या करोगे आप, आपका जो टेंथ का मार्क्स कार्ड है वो आपको सामने रखना है, उसी हिसाब से आपको नेम फिल करना है, फादर्स नेम। लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी गलती आप करते हो कैपिटल और स्मॉल लेटर्स की। तो यहाँ पे सारा कुछ आपको कैपिटल में लिखना है। अगर आप स्मॉल में भी लिखोगे फिर भी आपको दिख जाएगा कैपिटल में, लेकिन आपको लिखना कैपिटल में ही है सब कुछ। उससे क्या हो जाएगा, आपका फॉर्म जो है वो सही से दिखने में लगेगा। उसके बाद अगर हम यहाँ से ईमेल आईडी की बात करेंगे तो ईमेल आईडी आपको पूरी स्मॉल लिखनी है, तो ओबियसली फिर ईमेल नहीं आती है, इसलिए ईमेल आईडी हमेशा स्मॉल होती है। तो स्मॉल नंबर्स में यहाँ पे जो आपके नंबर्स होंगे या कैपिटल लेटर्स होंगे तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे लिखना होगा। ईमेल आईडी वही जो आपके फ़ोन में होगी, जो वर्किंग होगी, वही आपको यहाँ से फिल करनी है, जैसे मैंने यहाँ से आपको दिखाया है। उसके बाद फिर से दोबारा से ईमेल आईडी डालनी है। इसके अलावा यहाँ से आप देख सकते हो मोबाइल नंबर आपको वही डालना है जो वर्किंग होगा, जो आपके फ़ोन में होगा, जो चल रहा होगा, जिस पे ओटीपी वगैरह आ सके या कोई इन्फॉर्मेशन जो होगी वो रिसीव हो सके, जिसका रिचार्ज भी हो। उसके बाद अगर हम यहाँ से बात करेंगे डेट ऑफ बर्थ की, तो डेट ऑफ बर्थ आपको देखनी होगी कि आपकी डेट ऑफ बर्थ किस हिसाब से आती है, फिर आपको फिल करनी है। अगर आप एज लिमिट की बात करेंगे तो वहाँ से आपको एज लिमिट पहले देखनी होगी नोटिफिकेशन में, उसी के हिसाब से जो आपकी एज होगी फिर आपको यहाँ से फिल करना होगा एप्लीकेशन फार्म। तो मैं आपको बता दूँ बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे ही फिल करते हैं, फिर उनका जो फार्म है वो रिजेक्ट हो जाता है। इसलिए मैं आपको बता दूँ डेट ऑफ बर्थ पर आपको ज़्यादा ध्यान देना होगा। उसके बाद यहाँ से आप कैटेगरी का फ़ायदा उठा सकते हो, अगर आपके पास कैटेगरी कोई है तो वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो डोमिसाइल नंबर आपको डोमिसाइल पर देखने को मिलेगा। उसके बाद डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट, तो कौन सा डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे आप देख सकते हो, डिस्ट्रिक्ट इसमें सारे दिए गए हैं जिनमें पोस्ट्स आए हुए हैं। तो ऑब्वियसली आप इन डिस्ट्रिक्ट्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। एक ही डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट करना है जिससे आप हो होंगे, तो ऑब्वियसली आपका एप्लीकेशन फॉर्म उसी के हिसाब से फिर सबमिट हो जाएगा। यहाँ से जेंडर आपको ऑलरेडी पता है, इसमें सिर्फ जो फीमेल कैंडिडेट्स है वही एलिजिबल है, तो फीमेल ही रखना है, ऑब्वियसली सब फीमेल ही रखेंगे। उसके बाद मैरिड हो या अनमैरिड हो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। सारी इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड डालना होगा, जो यहाँ पे लिखा गया होगा वही आपको यहाँ से फिल करना है। तो ऑब्वियसली हम यहाँ से फिल कर देते हैं।
तो यहाँ से आपको ये सही से देखना है, उसके बाद आपको सबमिट करना है। जब आप सबमिट करोगे तो आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। फिर आपको यहाँ से सही से फिर से डिटेल्स चेक करनी है कि आपकी डेट ऑफ बर्थ सही है, उसके बाद नेम वगैरह सही है, फीमेल आपने यहाँ पे रखा हुआ है। डोमिसाइल आपको यहाँ पे चेक करना है कि डोमिसाइल का डेट क्या है, उसके बाद डोमिसाइल नंबर क्या है। तो ये सारी डिटेल्स यहाँ से आपको चेक करनी है। उसके बाद ईमेल और जो आपका मोबाइल नंबर है वो सही से होना चाहिए। अब अगर आपने सही से फिल नहीं किया हुआ है तब आपको क्लिक here जो रेड वाला है इस पर क्लिक करना है। फिर से आप एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट कर सकते हो। उसके बाद अगर आपका सही से फॉर्म फिल हुआ है तो यहाँ से आप देख सकते हो करेक्ट then click here. तो जो ग्रीन वाला क्लिक here है इस पर आपको क्लिक करना है। तो हमारी सारी डिटेल जो है वो करेक्ट है। मैंने डेमो पर्पज़ के लिए ये वीडियो बनाया है। ग्रीन वाले पे मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद हम देखते हैं हमारे पास कौन सी इन्फॉर्मेशन आती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो you are successfully registered, user name आप यहाँ से देख सकते हो, thank you for registering के ईमेल आईडी पे अभी एक कंफर्मेशन मेल आ जाएगी, तो वहाँ से आपको अपने अकाउंट को एक्टिवेट करना है। तो मैं आपको बता दूँ हमारे अकाउंट पे यहाँ पे आप देख सकते हो लिंक आ गई है डायरेक्टली, यहाँ पे आप देख सकते हो account activation D R A B C D, your application account number is this, O T P is this. तो ऑब्वियसली आप, आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। डायरेक्टली जब आप यहाँ से क्लिक करोगे तो एक्टिवेशन लिंक यहाँ से आपको देखने को मिलेगी, तो इस पर आपको क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के बाद डायरेक्टली इस वाले पेज पे आप पहुंच जाओगे। यहाँ पे आपको सबसे पहले जो ओटीपी वहाँ पे दिया हुआ है वो आपको कॉपी करना है, यहाँ पे पेस्ट करना है। उसके बाद आपको पासवर्ड एक सेट करना है जो कि आपको दो बार रखना है। इसमें आपको स्पेशल लेटर्स मतलब एट the rate of और कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और कोई नंबर पुट करना है। इस तरीके से आपको स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है। दोनों जगहों पे आपको वही फिल करना है। ये डिटेल्स फिल करने के बाद आपको सबमिट करना होगा और जब आप सबमिट करोगे उसके बाद आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। अगर आपको वेरिफिकेशन में प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हो। ये स्टेप ज़रूरी है, यहाँ पे आपको अकाउंट वेरिफिकेशन करनी होगी, उसके बाद ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म आगे जाएगा। तो अकाउंट वेरिफिकेशन करने के बाद आपको करना क्या होगा, उसके बाद अगर हम नेक्स्ट स्टेप की बात करेंगे तो मैं आपको बता दूं, फिर आपको लॉगिन करना होगा और लॉगिन लिंक आपको कहाँ से मिलेगी वो भी आपको डिस्क्रिप्शन या कमेंट बॉक्स में देखने को मिलेगी। तो वहाँ पे आप डायरेक्टली जाओगे, वहाँ से यूज़र नेम जो आपको ईमेल आईडी पे आया हुआ है तो वो आपको यहाँ से फिल करना है। उसके बाद जो आपने अभी पासवर्ड सेट किया वो आपको यहाँ से फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ पे आप देख सकते हो वेरिफिकेशन कोड फिल करोगे, उसके बाद आपको लॉगिन कर देना है। यहाँ से आप देख सकते हो इन्होंने न्यू यूज़र साइन अप भी दिया हुआ है, उसके बाद फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन भी दिया हुआ है। और अगर आपको एक्टिवेशन लिंक नहीं आ रही है तो यहाँ से आप दोबारा से मंगा सकते हो। पासवर्ड भूल गए हो तब भी आप यहाँ से दोबारा से सेट कर सकते हो। तो लॉगिन करने के बाद लॉगिन करने के बाद डायरेक्टली आपको करना क्या होगा, यहाँ से जब आप लॉगिन करोगे तो आपके पास ये वाला विंडो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि किस तरीके से आप एप्लीकेशन फॉर्म को प्रोसीड आगे करना है। तो एक एक करके सारी डिटेल्स फिल करनी है। पहले आपको पर्सनल डिटेल्स देनी है, उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स, उसके बाद एजुकेशन डिटेल्स, और एक एक करके इनको अलग से सेव करना है। तो वो मैं आपको यहाँ से बता देता हूँ कहाँ पर आपको क्या लिखना है, किस तरीके से फिर आपको सेव करना है और अप्लाई कहाँ से करना है।
सबसे पहले आप क्या करोगे, यहाँ से सबसे पहले आप क्लिक करोगे पर्सनल प्रोफाइल पे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके पास सारी पर्सनल डिटेल्स आ जाएंगी जो आपने पहले फिल की हुई थी, नए वगैरह डीओबी। उसके बाद यहाँ से आपको देखना है कि कौन कौन सा अभी पेंडिंग है, तो वो आपको फिल करना है। सब कैटेगरी आपको यहाँ से फिल करनी है। उसके बाद जेंडर, और यहाँ पे आप देख सकते हो इन सर्विस पे आपको यस नो करना है। डिटेल्स यहाँ से पेंडिंग होगी वो आपको फिल करनी है। उसके बाद आप यहाँ से देख सकते हो जो यहाँ पे ब्लैक लिस्ट का जो ऑप्शन आ रहा है इस पर आपको सब पे नो करना है। तो नो करने के बाद डायरेक्टली आपको जो डॉक्यूमेंट अपलोड का ऑप्शन है वो आ जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। फोटोग्राफ का जो साइज़ होना चाहिए वो होना चाहिए ट्वेंटी के बी से लेकर फिफ्टी के बी तक। आप यहाँ से देख सकते हो सिग्नेचर का जो साइज़ होना चाहिए वो होना चाहिए टेन के बी से लेकर ट्वेंटी के बी तक। तो इसको आप एप्लीकेशन डाउनलोड करके कन्वर्ट कर सकते हो, साइज़ रिड्यूस कर सकते हो। यहाँ से हमने फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड कर दिया। अब यहाँ पे आपको करना क्या होगा, अपलोड होने के बाद आपको डायरेक्टली सबमिट पे क्लिक करना होगा। तो सबमिट पे जब आप क्लिक करोगे आपके पास पॉपअप विंडो आ जाएगा, your details has been successfully updated. उसके बाद आपकी पर्सनल जो प्रोफाइल है वो सबमिट हो गई है। उसके बाद आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स देनी है। तो ओबियसली यहाँ से आपको कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे क्लिक करना होगा। तो कॉन्टैक्ट डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप देख सकते हो ये वाला विंडो आ जाएगा। यहाँ पे आपको हाउस नंबर, कहाँ पे आप रहते हो, तहसील कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पिन कोड क्या है, मोबाइल नंबर जो आपने ऑलरेडी दिया गया होगा, और अगर आप कहीं पे अभी स्टे कर रहे हो तो कॉरस्पॉन्डिंग एड्रेस भी आप यहाँ से फिल कर सकते हो। मेलिंग के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो। तो ये डिटेल्स आपको सही से फिल करनी है, अपने आधार कार्ड से एंड डोमिसाइल सर्टिफिकेट से आप एड्रेस वगैरह यहाँ से फिल कर देना। उसके बाद आपको डायरेक्टली फिर से सबमिट करना होगा नीचे। तो जब आप सबमिट करोगे उसके बाद कंटेक्ट डिटेल्स भी अपडेट हो जाएंगे। इसके बाद आपको एजुकेशन डिटेल्स पे क्लिक करना है। तो एजुकेशन डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद आपके पास और एक विंडो आ जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हो एजुकेशन डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पे टेंथ ट्वेल्थ पास की डिटेल्स देनी है, कब आपने पास किया हुआ है, कितने मार्क्स थे आपके, कितनी परसेंटेज है आपकी, सब कुछ यहाँ पे आपको मेंशन करना है कि किस यूनिवर्सिटी से आपने पास किया हुआ है।
के बाद डिटेल सेव करने के बाद आपको करना क्या होगा, आपको बैक आना होगा और एक्टिव एडवर्टाइजमेंट पे जब आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा अप्लाई। तो अप्लाई पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे होम डिपार्टमेंट की तरफ से कांस्टेबल जो रिक्रूटमेंट आई है तो इसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। जब आप अप्लाई पे क्लिक करोगे उसके बाद आपको फिर से अपना फार्म दिख जाएगा, आपकी सारी डिटेल्स आपको शो हो जाएंगी। और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको प्रेफरेंस सेट करनी है, जिस हिसाब से आपको अप्लाई करना होगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के हिसाब से यहाँ पे आपको प्रेफरेंस रखनी होगी। जिस पोस्ट में आप अप्लाई करना चाहते हो, आप एक ही फार्म में सारे पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो, सारी प्रेफरेंस सेट कर सकते हो। तो ये आपके लिए एक अच्छी न्यूज़ है। यहाँ पे आप देख सकते हो UT, UT division Jammu, division Kashmir, दोनों के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। जहां आप चाहो वहां पे आप टिक मार्क कर देना अपने हिसाब से जो आपका इंटरेस्ट होगा। उसके बाद ये आपको सबमिट करना है। सबमिट जब आप करोगे तो आपको constable armed, constable SDRF, constable executive police, constable executive police division Kashmir Jammu, तो ये यहाँ पे आपको दिख जाएंगे। आप इजीली इनको सिलेक्ट कर सकते हो वहाँ से।
उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सबमिट करना है। उसके बाद आपके पास फॉर्म आ जाएगा, यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन को टिक करना है और सबमिट करके आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा। और फिर फर्दर आपको पेमेंट करनी है। तो पेमेंट करने के बाद आप प्रिंट आउट कर सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म को ईजिली और आपका जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप एप्लीकेशन फॉर्म अपना फिलअप कर सकते हो। बाकी आप हमारे थ्रू करवाना चाहते हो तो आप seven zero zero six seven two three two nine six पे कंटेक्ट कर सकते हो, वहाँ से हम आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर देंगे। बाकी इसके रिगार्डिंग अगर आपका कोई डाउट रहता है, कुछ पूछना है तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी और टॉपिक पर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।